Friends, welcome to my channel Govind Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ Class -7 हिन्दी पाठ 16। पाठ 16 में है बूढ़ी पृथ्वी का दुख। तो पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि इनका
लेखिका के बारे में।
इनके बारे में। तो उनका नाम है निर्मला पुतुल। तो लेखक तो हम लोग जान लिए, उसके बाद शब्दार्थ देख लेते हैं। शब्दार्थ देखने के बाद सारांश देखेंगे, सारांश देखने के बाद प्रश्न उत्तर की तरफ चलेंगे। तो आइए शब्दार्थ में पहले जो है वो है महसूस। महसूस का अर्थ होता है अनुभव। उसके बाद है चित्कार। चित्कार मतलब होता है चीख पुकार और चिल्लाना, ये सभी होता है। वार, वार मतलब होता है प्रहार। उसके बाद क्या है धमस। धमस मतलब होता है थकान, समाधि, तपस्या, ये सभी होता है। तो अब आइए हम लोग चलते हैं इस कविता के सारांश की तरफ। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को, हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। कविता में कवित्री ने दिन प्रतिदिन दूषित हो रहे पर्यावरण के प्रति संवेदना व्यक्त करती है। आइए उसके बाद हम लोग आगे जानते हैं। कभी सुना है सपनों में चमकती कुल्हाड़ी के भय से पेड़ों की चित्कार। अभी चित्कार का मतलब बताए हैं कि चिल्लाहट, ऐसा। इसका अर्थ है क्या तुमने तेज कुल्हाड़ी के भय से चिल्लाते हुए पेड़ का चित्कार सुना है। उसके बाद देखिएगा, उसके बाद है कुल्हाड़ियों के बार सहते किसी पेड़ के हिलती टहनियों में दिखाई पड़ते हैं तुम्हें बचाने के लिए पुकारते हजारों हजार हाथ। इसका अर्थ है जिस समय पेड़ काटे जाते हैं, पेड़ कुल्हाड़ियों के बार सहता जाता है, उसकी टहनी हिलती जाती, लेकिन पेड़ कभी बचाने में हाथ उठाते नहीं दिखते, मतलब प्रतिकार करते नहीं दिखते। क्या तुमने पेड़ के दर्द को सुनने की कोशिश। उसके बाद देखिएगा, क्या होती है तुम्हारे भीतर धमस, कटकर गिरता है जब कोई पेड़ धरती पर। इसका अर्थ है जब कोई पेड़ कटकर पृथ्वी पर गिरती है उस समय तुम्हारे हृदय में कभी धमस कंपन हुआ है। के बाद देखिएगा, सुना है कभी रात के सन्नाटे में अंधेरे से मुंह ढांप किस कदर रोती है नदियाँ। इसका अर्थ है आज दूषित पर्यावरण के दुष्प्रभाव से नदियाँ जो अंधकार भय के भविष्य के लिए मुख झाँप कर रो रही है, उसके क्रंदन को रात के सन्नाटे में कभी तुमने सुनने का प्रयास किया है।
तो उसके बाद है देखिएगा, इस घाट पर अपने कपड़े और मवेशी धोते सोचा है कभी उस घाट पी रहा होगा कोई प्यासा पानी या कोई स्त्री चढ़ा रही होगी किसी देवता का अर्घ्य। इसका अर्थ है जिस घाट पर तुमने कपड़े और मवेशी धो रहे हो उसके बारे में कभी तुमने सोचा है कि घाट पर कोई प्यासा पानी पीता है और कोई स्त्री देवता को अर्घ भी देती है। देवता का अर्घ देना, इसका अर्थ ये हुआ कि उस जल से देवता का पूजा करना, देवता को को जल चढ़ाना। उसके बाद है, कभी महसूस किया है कि किस कदर दहलता है मौन समाधि लिए पहाड़ का सीना, विस्फोट से टूटकर जब छिटकता है दूर तक कोई पत्थर। इसका अर्थ है जब बम विस्फोट के द्वारा पहाड़ तोड़ा जाता है, क्या कभी तुमने महसूस किया है कि मौन साधक के रूप में शांत चित्त बैठा पहाड़ का दिल किस प्रकार दहलता है। उसके बाद है, सुनाई पड़ी है कभी भरी दोपहरिया में हथौड़ी की चोट से टूटकर बिखरते पत्थरों के चीख। इसका अर्थ है टूटे हुए पत्थर भी हथौड़ी से पत्थरों को टुकड़े टुकड़े किए जा रहे हैं, उससे भी पर्यावरण में दोष उत्पन्न हो रहे हैं। क्या कभी तुमने उस पत्थर की पुकार को सुनने की कोशिश की है? उसके बाद देखिएगा, खून की उल्टियाँ करते देखा है कभी हवा को अपने घर के पिछवाड़े। इसका अर्थ है दूषित हवा से लोग परेशान हैं, मानो अब खून की उल्टी कर रहे हो। इस पर कभी तुमने अपने घर के इर्द गिर्द अनुभव किया है? उसके बाद है, थोड़ा सा वक्त चुरा कर बतियाया है कभी शिकायत न करने वाली गुमसुम बूढ़ी पृथ्वी से उसका दुख। तो इस तो इसका अर्थ है पर्यावरण में दोष के कारण विनाश के कगार पर बैठी चुपचाप सहने वाली बूढ़ी पृथ्वी के दुख के बारे में जानने का प्रयास तुमने किया है। उसके बाद है, अगर नहीं तो क्षमा करना मुझे तुम्हारे आदमी होने पर संदेह है। इस, इसका अर्थ है अगर तुमने पर्यावरण में उत्पन्न दोषों तथा बढ़ती समस्या के प्रति संवेदनशील नहीं हुए तो कवित्री कहती क्षमा करना मुझे तो तुम्हारे आदमी होने पर भी संदेह है। अर्थात मानव यदि हो तो मानव पर आने वाले खतरा का समझने की कोशिश करो और पर्यावरण बचाओ। इस कविता में हमारे पर्यावरण जो दूषित हो रहा है इसके बारे में बताया गया है और इसके माध्यम से बताया जा रहा है कि बढ़ती समय और बढ़ती जनसंख्या के कारण हमारा जो पर्यावरण है इससे बहुत ज़्यादा दूषित हो गई है।
तो आप लोगों भी ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं और पर्यावरण को सुरक्षित रखें। हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहेगा तो हम भी सुरक्षित रहेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको सारांश समझ में आया होगा। अब आइए प्रश्न उत्तर की तरफ उत्तर की तरफ चलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि बूढ़ी पृथ्वी का दुख एक कविता है, कविता है जिनका लेखिका जो है वो है निर्मला पुतुल। तो आइए प्रश्न संख्या जो एक है वो है, निम्नलिखित पंक्तियों के अर्थ स्पष्ट कीजिए। इस घाट पर अपने कपड़े और मवेशी धोते सोचा कभी उस घाट पी रहा होगा कोई प्यासा पानी, या कोई स्त्री चढ़ा रही होगी किसी देवता को अर्घ्य। इसका इसका उत्तर है, जिस घाट पर तुमने कपड़े और मवेशी को धो रहे हो उसके बारे में कभी तुमने सोचा है कि घाट पर कोई प्यासा पानी पीता है तथा कोई स्त्री देवता को अर्घ भी देती है। इसके बाद प्रश्न संख्या ख है, अगर नहीं तो क्षमा करना मुझे तुम्हारे आदमी होने पर संदेह है। इसका अर्थ है यानी कि इसका उत्तर है, अगर तुमने पर्यावरण में उत्पन्न दोषों तथा बढ़ती समस्या के प्रति संवेदनशील नहीं हुए तो कवित्री कहती है क्षमा करना मुझे तो तुम्हारे आदमी होने पर भी संदेह है। अर्थात मानव यदि तो मानव यदि हो तो मानव पर आने वाले खतरा का समझने की कोशिश करो और पर्यावरण बचाओ। हमें उम्मीद है कि आप लोग भी इस प्रश्न उत्तर के माध्यम से पर्यावरण के बारे में अच्छे से समझे होंगे और आप लोग भी पर्यावरण बचाने की कोशिश करेंगे। प्रश्न संख्या दो है, नदियों के रोने से क्या तात्पर्य है? सूख रही है, नदियाँ कूड़े करकट से भर रही है, उनके पानी गंदे हो रहे हैं। इस प्रकार नदियाँ में जल की कमी तथा नदियों का गंदा होना ही नदी के रोने का तात्पर्य है। उसके बाद है पाठ से आगे, और पाठ से आगे प्रश्न संख्या एक है, पृथ्वी को क्यों कहा गया है? इसका उत्तर है, पृथ्वी में दिन प्रतिदिन दोष बढ़ रहे हैं जो पृथ्वी के विनाश का सूचना दे रहा है। अर्थात पृथ्वी विनाश के कगार पर बैठी है, इसलिए क्षीण आयु पृथ्वी को बूढ़ी पृथ्वी कहा गया। क्षीण यानी कि बहुत कम आयु, कम आयु। वो है पेड़ का कटकर गिरना एवं पेड़ का टूटकर गिरना में क्या अंतर है? इसका उत्तर है, जब किसी पेड़ को कुल्हाड़ी या आरी से काटा जाता है तो वह गिर जाता है, जिसे कटकर गिरना कहते हैं। लेकिन जब पेड़ पर अधिक फल लग जाते हैं अथवा आंधी तूफान के झोंके में पेड़ टूटकर गिरते हैं, जिसे टूटकर गिरना कहा जाता है।
इस पाठ संख्या तीन है, पृथ्वी को प्रदूषण से बचाने हेतु आप क्या कर सकते हैं? इसका उत्तर है, पृथ्वी को प्रदूषण से बचाने के लिए हमें पेड़ों की संख्या वृक्षारोपण पर बढ़ानी होगी, पेड़ को सुरक्षित रखना होगा, नदी की सफाई पर ध्यान देना होगा, पहाड़ों को टुकड़े से बचाना होगा, कल कारखाने से निकलने वाली प्रदूषित गैस से बचाने का उपाय करना होगा। हमें उम्मीद है कि आपको पाठ सोलह बूढ़ी पृथ्वी का दुख इसका प्रश्न उत्तर आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।